नमस्कार, आप देख रहे हैं total TV और आपके साथ मैं हूं आंचल कादियान। जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं, पानीपत में BJP नेताओं की अंदरूनी खींचतान पार्टी को नुकसान कर रही है। ज्यादा मोहभंग BJP के कुछ निगम पार्षदों का हो रहा है, जो लोगों के दबाव का और काम ना होने से सहमे हुए नजर आ रहे हैं। BJP के एक प्रभावशाली निगम पार्षद विजय जैन के कदम Congress की तरफ बढ़ चुके हैं। ये रिपोर्ट देखिए।
पानीपत ग्रामीण विधानसभा सीट में इस बार सियासी घमासान की जमीन तैयार होती दिख रही है। ये पानीपत नगर निगम के वार्ड 26 के BJP पार्षद विजय जैन हैं। आजकल आक्रामक दिख रहे हैं क्योंकि नगर निगम की कारगुजारी से निगम क्षेत्र के 6 लाख लोग ही नहीं, खुद BJP पार्षद भी घबराए हुए हैं। चुनाव सिर पर हैं और लोग परेशान। प्रॉपर्टी आईडी को लेकर, एनडीसी को लेकर और सबसे ज्यादा विकास कार्यों और सड़कों के निर्माण में धांधली को लेकर। इसलिए इस बार BJP पार्षद विजय जैन ने निगम कमिश्नर को कह दिया, पंद्रह दिन में वार्ड की टूटी सड़कें नहीं बनी तो वो इस्तीफा दे देंगे, दरी बिछाकर धरने पर बैठ जाएंगे। ये क्या?
सुबह आपके बराबर सुनो, आपके बराबर वहां बैठूंगा, जैसे मैं कहता हूँ वैसे करवाता जाऊँ।
सुनो फिर एक मिनट सुनो मेरी बात, कागज कागज लेके आओ।
मैं अभी तक बताऊँ कैसे निगम के काम नहीं होते।
यूपीएससी का पेपर है, बारह घंटे पढ़ाई शुरू करना कल मैं।
बाबू जी नहीं नहीं, ये सुनो ठेकेदार को ये जरूर बोलना, ये भाई भेजूंगा।
गौरतलब है कि पानीपत नगर निगम का इतिहास है कि यहां तो अफसरशाही को लेकर पहले मेयर भूपेंद्र सिंह ने भी बहुत करतब दिखाए। एक बार तो मेयर होते हुए भी वो कमिश्नर दफ्तर के बाहर मुख्यमंत्री की फोटो रखकर धरने पर बैठ गए कि अफसरों को शर्म आएगी। इसके बाद भी BJP के कई निगम पार्षदों ने यही किया। अब BJP पार्षद विजय जैन जिस तरह का अल्टीमेटम दे रहे हैं और दिख रहे हैं, लगता है विजय जैन दो कदम Congress की ओर बढ़ गए हैं। रविवार को पानीपत आए प्रदेश Congress अध्यक्ष उदय भान ने दावा किया कि पिछले एक साल में 26 एक्स एमएलए Congress में शामिल हो चुके हैं। पानीपत में भी कई लोग लाइन में हैं।
पूरे प्रदेश में एक ये Congress की हवा है जिससे BJP घबराई हुई है। अभी एक साल के अंदर ही 26 एक्स एमएलए हमारी पार्टी में शामिल हुए हैं। एक साल के अंदर 26 एक्स एमएलए, सैकड़ों जो पदाधिकारी हैं सभी पार्टियों से, भारतीय जनता पार्टी से, जजपा से, इनेलो से, आम आदमी पार्टी से, सभी पार्टियों से हमारी पार्टी में आ रहे हैं। इस बात का ये स्पष्ट संकेत है कि Congress आ रही है और BJP जा रही है।
इधर निगम कमिश्नर शहरी विधानसभा के असंध रोड पर 10 करोड़ में बनी सड़क के धंसने और बारिश में पानी खड़ा होने से बेहद नाराज BJP पार्षद लोकेश नांगरू के साथ असंध रोड का मुआयना करने पहुंचे।
यानी BJP की शहरी और ग्रामीण विधानसभा सीट के विधायकों के लिए सियासी चुनौतियां बढ़ रही हैं। ये सब BJP की अंदरूनी खींचतान का भी नतीजा है। ऊपर से पार्टी के सर्वे घबराहट को बढ़ा रहे हैं। ऐसे में चुनावी बिसात बिछनी शुरू हो गई है। Congress इन परिस्थितियों से खुश हो सकती है। चुनौतियां इनके लिए भी बड़ी हैं, क्योंकि संगठन अभी तक सामने ना आने और भीतरघात का खतरा बना हुआ है। ऐसे में इस बार के दोनों बड़े चुनाव किसी घमासान से कम नहीं होंगे। हो ना हो, पानीपत में चुनाव में अगर BJP को वोटों का नुकसान होता है तो पानीपत नगर निगम की कारगुजारी और स्थानीय नेताओं की साख ना बन पाना भी एक बड़ी वजह होगी। डैमेज कंट्रोल का यही वक्त है। सहयोगी श्रीनिवास के साथ Devendra Kathuria, total news, Panipat bureau.